आप सभी का परिहार आई इस गेडंडे में फ्रिस वाटर था, तो हमने सुद्ध जली जो था फ्रिस वाटर तो और उसके बारे में हेविटेशन के बारे में इंवार्मेंट अमें किया शॉट्ट होता है आप समुद्र के भावतिक रासायनिक तथा जैविक और भूवैज्ञानिक अध्यान को हम क्या बोलते हैं समुद्र विज्ञान उसी को हम ओसी एनो ग्राफी ओसी एनो ग्राफी बोलते हैं ठीक है ना तो समुद्र क्या बोलेंगे आप समुद्र के भावतिक रासायनिक तथा जैविक और भूवैज्ञानिक अध्यान को हम समुद्र विज्ञान कहते हैं और यह आप जान लीजिए कि अधिक्तम जो जीव होते हैं उनका निर्मार जल के ही अंतरगत होता है वो जल में ही अपना जीवन यी आपन करते हैं तो यह सबसे बड़ा छेत्र होता है है यहाँ पर जीव निवास करते हैं तो आए엔 हम चलते हैं देखिए CYC सबसे पहले 5 5 महा सागरों का जय से देखिए किया पाय आजाता है 5 महां सागर होते है टोटल है अपने यहां जो हैम मतलब कितने आम हैं 5 तो पहला नंबर प्रसांथ महा सागर जी से बोलते हैं Pacific Ocean ठीक है न ध्यान दीजेगा जो Pacific Ocean होता है ये सबसे विसालतम तथा सबसे पुराना महासागर है ये कुल पृत्वी के अस्थल का 35.25 परसंट होता है ठीक है सेकंड नमबर आपका कौन सा महासागर है प्रसांत महासागर दूसरा नमबर Atlantic महासागर ये Atlantic महासागर या इसे Atlantic Ocean भी आप बोल सकते है Atlantic Ocean तो ये दूसरा सबसे बड़ा विसालतम महासागर है और ये पृत्वी के कुल छेत्र का कितने परसंट है ये कुल पृत्वी के कुल छेत्र का 20 दसमलों महो प्रसंट है ठीक है न अगला देखिये अगला जो महासागर है वो अगला महासागर हिंद महासागर है हिंद महासागर जिसे इंडियन ओसियन बोलते हैं क्या बोलेंगे इंडियन ओसियन ये तीसरा सबसे बड़ा महासागर है ठीक है ना और ये जो है प्रिथवी के कुल 6 त्रफल का 14.65 प्रतिसत होता है अब अगला अर्गटिक महासागर, ध्यां देचे चलिएगा, अर्गटिक महासागर में आप क्या बोलेंगे, देखिए, यह उत्तरी दुरूप पर 이स्थित है, अर्गटिक ओसीयन ये कहाँ पर है, उत्तरी दुरूप पर इस्थित है और इसका कुल्चेतर प्रफल 13,000,00,00 किलो मीटर square है ठीक है ना यह उत्तरी धुरुप परिस्थित है और अगला नंबर जो पच्मा है तो उसे आर्क अंटार कटिक अंटार कटिक अंटार कटिक महा सागर ठीक है ना तो इसे क्या बोलेंगे अंटार कटिक ना तो जो अपना यह इसको आपका ली ये ना तर्टिक अंटार्टिक ऑसियन एन तर्टिक आपना ना तो पहले तन ऐसे किसमे उतरी दुर्म में स्थित यह कहां पर है यह दच्रू इदेक अब दिच्चरीत रूब में हैं स्थित और इसका कुल 6 रफल कीतना होता है ? तो इसका कुल छेत रफल 8,008,006,003,008,005,005,002,002,008,005,002,002,002,002,008,005,002,002,002,002,006,002,003,002 आए यह अब आपको समुत्र से समंस्दित कुछ परिभासाइं बताते हैं महासागर हम किसे बोलते हैं, जो OCM कहलाता है, इसे हम कहां बोलते हैं, महासागर हम किसे कहते हैं, तो यह खारे जलका सफे बड़ा छेत्र होता है, ध्यान दीजेगा, यह खारे जलका सफे बड़ा छेत्र होता है, यह विफाल छेत्र है, जो पृत्वी को चारों और से घेरे उसे हम महासागर कहते हैं, यह विसालतम छेत्र है, और है न, यह खारे जलका, क्वों से जलका, खारे जलका, ठीक है न, यह खारे जलका विसालतम छेत्र होता है, जो पृत्वी को चारो मोर से, क्या करता है, घेरे रखता है, ठीक है, अगला देखिए, समुद्र, समुद्र को हम किया बोलींगे ओसीयन बोलिंगे कि महादीप को घेडा है ध्यान दीजीएगा यह क्या होता अगरा देखिए आप खारी देखिए खारी किसे कहते हैं खारी जिसे बे बोलते हैं बे खारी क्या होता है यह वह विसालतम छेत्र है है ना जिसका मुख में देखिए का खारी का क्या होता है इसका मुख विसाल होता है मुख जो है विसाल होता है मतलब इसका जहां से प्रारं तौर होता है वो काफी बड़ा होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं खाड़ी बोलते हैं और ज्वार नद मुखी ज्वार नद मुखी ज्वार नद मुखी ज्वार नद मुखी किसे कहते हैं तो ज्वार नद मुखी किसे कहते हैं ज्वार नद मुखी किसे कहते हैं ज्वार नद समुद्री जल किससे मिलता है समुद्री जल नदी के जल से मिल जाता है मतलब समुद्री समुद्र के खड़े छेत्रा नुसार अगर इसका विभाजन किया जाए, समुद्र के खड़े छेत्रा नुसार विभाजन किया जाए, समुद्र के खड़े छेत्रा नुसार विभाजन, तो ध्यान रखिएगा, तीन छेत्र है, समुद्र के खड़े छेत्रा नुसार विभाज ठीक है तीन छेत्र पहला नमबर प्रकासी छेत्र क्या लिखेंगे पहला नमबर प्रकासी छेत्र इसे बोलेंगे यू फोटिक आर फोटिक जोन सेकंड नंबर है अप्रकासी छेत्र इसे बोलेंगे अफोटिक जोन तीसरा नंबर बोलेंगे प्रतिकार छेत्र इसे बोलेंगे कमपेंसेशन जोन ठीक है ध्यान दीजेगा तो पहला छेत्र होगया है प्रकासी छेत्र, दूसरा छेत्र होगया है प्रकासी छेत्र में क्या होगा यहां पर प्रकास आसानी से पहुं जाएगा यह समुद्र comes in ठीक है, ध्यान देचे चलिएगा, पहला जो छेत्र आपका, मैंने प्रकासी छेत्र बताया, तो ये ऐसा छेत्र है, जहां पर, है न, जहां पर क्या है, जो प्रकास है, है न, सूरी की किरणों का जो प्रकास है, वो क्या, सीधे इस पर पड़ जाएगा, तो ये कहलाएगा, य अब ध्यान दीजेगा, यह क्या हो गया, यूफोटिक जोन, अब अप प्रकासी छेत्र, यह ऐसा स्थान होता है, क्या बोलेंगे, देखिए, अब यह जान दख लिजेगा, यूफोटिक जो जोन है, यह 100-200 मीटर गहरा होता है, इसकी गहराई कितना होता है, अप लिख लेज यह ऐसा यूफोटिक जोन, इसके अंतरकत क्या लिखेंगे, प्रकासी छेत्र में, नाम से इस पर्च्थ है प्रकासी छेत्र, तो इसमें आप लिख लिजेगा, इसमें प्रकास असानी से पहुँच जाता है, और यह कहां 100-200 मीटर गहरा होता है, इसकी गहराई कितना लिख ठीक है ना, अब यूफोटिक जोन हो गया, अब इसके बाद आता है, ध्यान दखिए, अफोटिक जोन, क्या लिखेंगे, अफोटिक जोन, अब देखिए, यहां पर अफोटिक जोन, यह गहरा जोन होता है, गहरा छेत्र होता है, अफोटिक जोन, मतलब अप्रकासी छेत्र यहाँ पर प्रकास नहीं पाया जाता है यहाँ पर रोसनी नहीं होती है सुरी की रोसनी की रने नहीं आती है तो यहाँ अपोटिक जोन कहलाएगा यह और यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर उत्पादक जीव नहीं पाये जाते हैं ठीक है ना आप इसको में ध्यान रखना है अब प्रतिकारी छेत्र हो गया अब अगला यह हो गया अब प्रकासी छेत्र है अब तीसारा नमबर लेखेजिए प्रतिकार है ना प्रतिकार छेत्र अब प्रतिकार छेत्र किसे बोलेंगे प्रतिकार चेत्र को बोलेंगे यह चेत्र प्रकासी तथा अब प्रकासी चेत्र के बीच आता है प्रकासी और अप्रकासी जो चेत्र है उसके बीच कौन सा चेत्र बन जाएगा वो बन जाएगा प्रतिकार चेत्र ध्यान रखिएगा जो अफोटिक जोन है हाना अब यूफोटिक और अफोटिक के बीच कौन सा जोन बन जाएगा कंपेंसेशन जोन ठीक है तो ध्यान दीजिएगा तो यूफोर्टिक जोन जोन तो यूफोर्टिक जोन जोन होता है यूफोर्टिक जोन के बीच पाया जाता है प्रकासी और प्रकासी जोन के बीच कौन से जोन पाया जाता है प्रतिकारी जोन पाया जाता है ठीक है ना अब देखिएगा समुद्र में अनुछेत्र का वर्गी करण कितने भागों में किया जाता है जो कितने जोनों में अंतर ज्वारी या वेलांचली वेलांचली छेट इसे क्या बोलेंगे इंटर टाइडल और लिटोरल जोन देखिए ये जोन जो होता है उचे ज्वार तथा नीचे ज्वार के मध्य पाए जाता है कौन से अंतर ज्वारी जो जोन होता है तो देखिए ज्वार भाटा आप समझते हैं क्या होता है किसे ज़़ार जैसे समुद्र की सत्ह थीख है ना समुद्र की सत्ह यहां समुद्र का में लेवल है यहां तक मतलब समुद्र में पानी यह0 है इसका माली से न тебе जीज़ा अगया फिस्सा है minder का मतलब मैजिमम हिस्सा है कि इसके न ऊपर होगडा यह correct यह Okay ठीक है ना, अगर उपर हुआ तो डिश्टर्ब हो जाएगा, नीचे हुआ तो डिश्टर्ब हो जाएगा, तो समझेगा, जब देखिए, जवार भाटा आता क्यों है, सूरी तथा चंद्रमा की गुरुत्ती के रिड़े, मतलब गुरुत्तु के प्रभाव की कारण, जो gravitational force हो नीचे की और हो जाता है, तो उसे हम बोलते हैं भाटा, ठीक है, आगे हम जो हमारी geographic की कच्छा चल रहे हैं, उसमें आप देख नीजगे वीडियो सब पढ़ाया जाएगा, ठीक है, तो आप देखिए, कि अंतर जवारी विलांचल छोत्र, कहां पाया जाता है, यह उंचे छेतर के बीच पाय जाने वाला में वो होता है, जोन, अब देखिए, सेकंड नमबर जो आप लिखेंगे, वो नेरेटिक छेतर, सेकंड नमबर, नेरेटिक छेतर, ठीक है, नेरेटिक, नेरेटिक जोन, ठीक है, तो नेरेटिक जोन में क्या आ जाएगा, महादीपी धलान प महादीप पर महादीपी धलान का जो उथला छेत्र होता है यह उथला वाला हिस्सा है ना महादीपी धलान का जो उथला हिस्सा होता है उथले जल का यह छेत्र महादीपी धलान का उथले जल का छेत्र नेरेटिक छेत्र कहलाता है यह 200 मीटर यहां तक यह क्या कहलाएगा नेर नेरेटिक जोन के अंतर गताएगा, नेरेटिक जोन, यह क्या, 200 मीटर, कहां तक यह 200 मीटर तक का छेत्र होता है, इसका लेवल कितना है, 200 मीटर तक का छेत्र होता है, ठीक है न, तो यह देखिएगा, यहां का जोन क्या कहलाएगा, यह न, ध्यान दीजेगा, तो यह क्या होत तीसरा नंबर देखिए गंभीर छेत्र तीसरा नंबर आप क्या देखेंगे गंभीर छेत्र गंभीर छेत्र बैथिल जोन अब देखिए महादीपी धलान जैसे यहां तक है महादीपी धलान यहां तक है तो महादीपी धलान के 200 मीटर देखिए 200 मीटर तक का छेत्र क्या हो गया यहां तक क्छेत्र क्या हो गया अब यहां से जितना आधिक छेत्र आएगा, तो यह वाला छेत्र आपको कहलाएगा, बैθल जोन यह इसको आप कह सकते हैं, दम्धिर छेत्र कहते हैं, ठीक है ना, अब ध्यान दीजेगा, अगला नमबर देखिएगा, वितल छेत्र, कौन सा? वितल छेतर एबी सल जोन ठीक है तो ये महादीपी धलान जहां तक महादीपी धलान पाई जाती है उसके बाद माली यहां तक महादीपी धलान का इंड हो जाता है और महादीपी धलान के बाद का जो छेतर होता है वो कहलाता है वितल छेतर उसे हम बोलते हैं एबिसल जोन ठीक है ना तो यह महादीपी धलान के बाद गहराई पर इस्थित होने वाला छेतर कहलाता है महादीपी धलान के बाद यहां तक मज़ेसित था महादीपी धलान तो महादीपी धलान के बाद क्या गहराई तक इस्थित छेतर जो होता है तक होता है ये 6000 मीटर से अधिक गहरा होता है से अधिक गहरा ठीक है ना ये 6000 मीटर से अधिक गहरा होता है अब देखिए कुछ जो जीवो जीव पाई जाते हैं कहां पाई जाते हैं समुद्र में पाई जाते हैं तो उनका सरीर अनकूलित होता है वो उसी प्रकार अनकूलन उ water होता है वहां का मैराइन water होता है वहां वह निबास कर सकें तो adaptation in क्या लिखेंगे heading adaptation in deep sea animal मतलब गहरे समुद्रों में पाए जाने वाले जीवों में अनकूलन फ़स्ट नमबर देखिए भोजन की कमी heading डालिएगा भोजन की कमी आप देखिए भोजन की कमी में आप क्या लिखिएगा कि भोजन की कमी देखिए समुद्री जीवों में समुद्र में पाए जाने वाले जीव उनको भोजन कैसे प्राप्त होगा और वो क्या होते हैं अधित्तम क्या होते हैं कीट भच्छी होते हैं या परपोसी होते हैं है न सब्सक्राइब कीटों का भच्छड करते हैं ठीक है कीट को क्या करते हैं तो भोजन की कमी को दूर करने के लिए क्या करते हैं कीटों का भच् सरीर छोटा होता है ठीक है ना भोजन की कमी के कारण होने की कारण इनका सरीर कैसा होता है छोटा होता है ठीक है उनमें ये अनकूलता होगी छोटे होटे बहुत बड़े नहीं है इसलिए असानी से ये छोटे हैं तो जल में रह लेते हैं और जब छोटी सरी रही होगी तो पाचन क्रिया भी छोटा, सब कुछ छोटा, है ना, सभी आरगन इनका छोटा, तो भोजन की कमी पहला हेटिंग डालिएगा, दूसरा नम्मा लिखिए, इनकी आकरिती, या इनका फार्म, या इसी को आप इनका सेफ लिख सकते हैं, ठीक है अब देखिए, इनकी जो देह होती है, आकरित में क्या लिखेंगे, जो इनकी देह होती है, वो अत्यधिक पतली होती है, है ना, इनकी जो देह होती है, अत्यधिक पतली होती है, आपको मैं ग्यांपल के तवर पर बता दूँ, जो फ्लैट फिस होती है, जो फ्लैट फिस हो इतनीदब जाती है, मतलब, वो इतना चपता हो जाता है, कि उसकी दोनों आंखendoם, मतलब, एक आंख के बराबर हो जाती है, मतलब समझ रहे हैं, हमारे सब्सक्राइब कि इतने चपते हो गए, कि जो side वाली दूसरी आंख भी होती है, तो यह इंस वाली यांख से इतना चपट जाता है, जैसे यह वाली यांख इससे इतना चपक जाए कि फ्लैट पिस पाये जाता है यह न फ्लैट फेसरा नमबर आप लिख लेजाए ऱलपर डेखिये ओ ओर्ण क्या होता है क्योंकि देखिए समुद्रे जली समुद्र में क्या होता है प्रकास तो गहरे समुद्र में प्रकास पाया नहीं जाता है प्रकास नहीं पहुच पाता है तो इस कारण उनमें प्रकास नहीं पहुच पाने के कारण उनका जो रंग होता है क्योंकि प्रकास की कमी होती है प्रका प्रकास नहीं पहुना पहुछ पहता जिस का रंगू राल, भूर, कलेग, लीड, नी नील, भी हो सकता है अब देखिए इनमें body, support, तो body जो support होता है, तो दे का सहारा के लिए, जैसे देखिए जो, crustacean है, ठीक है बोले, मोलस्का है, मोलस्का है, ееkainoderma है, Okayeno, डरमा है, तो crustacean, molluska, इकाइनो डर्मा में क्या होता है लंबे उपांग पाए जाते हैं क्रश्टेस यान मोलस का इकाइनो डर्मा इन सभी में क्या होते हैं उपांग जो पाए जाते हैं तो उपांग जो होते हैं वो लंबे पाए जाते हैं ठीक है न और परियाप्त मात्रा में इसमें काटे उपस् पाई जाते हैं ना यह इनमें खुरों का मतलब मुख्यता नेल्स बज़ारा पाई जाते हैं जिससे यह पूरता अनुकूलित रह सके ठीक है अब देखिए अगला नमबर एक उदाहरा लिख लिए पाचवा नमबर इनमें अनुकूलन का छेत्र लिख लिए भोजन एवं अब यह समझे कि मैं इसमें बता दूं कि भोजन उनको क्या परियाप्त मत्रम मिल पाता है समुद्री जली जीव में अब देखिए उनको तो यह प्रकास अंसलेसार वाला पाउधे वाला तो भोजन परियाप्त मत्रम पान ही पाएंगे तो क्या होते हैं वो कीट भच्छी ह होते हैं तो इनका सरीर अत्यथिक इसलिए मजबूत होता है है ना इनकी जो हड्डियां होती है तो हड्डियां काफी मजबूत होती है हड्डियां मजबूत होती है ठीक है इनके सरीर नुकीला भी होता है सरीर नुकीला भी होता है जिस कारण यह अधिक्ति कीट भच्छी ह जिससे वो अपने सत्रों को या अपने भोजन को अपने सिकार को ये आसानी से काट फाड़ के खा सके ठीक है ना इस प्रकार आप इसमें लिख लिजेगा मतलब जो गहरे समुद्री जीव होते हैं उनमें अनकूलन किस प्रकार का होता है इस प्रकार आप मेराइन वाटर का आप भाग लिख दीजेगे ये सबसे अधिक भाग पाया जाता है ठीक है ना तो आपको ये वीडियो कैसे लगी जैसा भी लगा हो लाइक सब्सक्राइब श झाल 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 झाल